स्वागत है आप सभी का Omega Study चैनल में। और यहाँ पर आज बात करेंगे कि बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने लिया है एक फैसला, जिसके तहत बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा खत्म होने के बाद इंटर की परीक्षा की कॉपी का मूल्यांकन है कल से, यानी कि 26 फरवरी 2020 से। ऐसी बात हिंदुस्तान के खबर में आई है। तो यहाँ पे देखेंगे कि इसमें क्या सब बात कहा है। यहाँ पर ये देख लीजिए, बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा खत्म, इंटर की कॉपियों का मूल्यांकन कल से, ये 25 तारीख को संवाददाता ने कहा था। और यहाँ पर दिया है कि बिहार बोर्ड की मैट्रिक की परीक्षा 2020 सोमवार को समाप्त हो गई। परीक्षा के अंतिम दिन सोमवार को ऐच्छिक विषय की परीक्षा ली गई थी और परीक्षा 17 से 24 फरवरी तक चली है। मैट्रिक परीक्षा समाप्त होने के साथ ही बिहार बोर्ड की कॉपियों के मूल्यांकन में जुट गया है और इंटर का मूल्यांकन 26 फरवरी से होगा। याद रखिए, यानी कि आज से ही होगा। मूल्यांकन के लिए देश भर में 126 केंद्र बनाए गए हैं और यहाँ पर इनमें पटना जिला में सात केंद्र है। सभी केंद्रों पर उत्तर पुस्तिका भेज दी गई है और मूल्यांकन केंद्रों पर सीसीटीवी कैमरा भी लगाए गए हैं। सभी परीक्षकों की नियुक्ति पत्र भेजा जा चुका है। शिक्षकों की हड़ताल को देखते हुए सेवानिवृत्त शिक्षक भी इंटर के मूल्यांकन में सहयोग लिया जा रहा है। जो भी हड़ताल पर है शिक्षक, इसको देखते हुए जो भी सेवानिवृत्त शिक्षक है उनको भी यहाँ पर बुलाया जा रहा है कॉपी के मूल्यांकन के लिए। इंटर परीक्षा के तीन से तेरह फरवरी तक ली गई थी और इंटर में लगभग नब्बे लाख पुस्तिकाओं, उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन किया जाएगा। वहीं मैट्रिक की मूल्यांकन पाँच मार्च से शुरू होगी, ठीक है। और मैट्रिक का मूल्यांकन के लिए एक सौ उनहत्तर केंद्र बनाए गए हैं। तो जैसे ही ताज़ा तरीन तर जानकारी मिलती है आप लोग को भेज दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ स्टडी के साथ इन्फॉर्मेशन भी मिलता है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। बाय बाय, टेक केयर, आपका दिन शुभ हो। Bye bye, take care.